नमस्कारम मैं हूँ योगी नित्य और आज हम अनार की पत्तियों और अनार के फूलों के बारे में बात करेंगे जिनके घर के पास अक्सर जब देखने में आया है कि अनार के पेड़ बहुत जगा हैं लेकिन लोगों को इसके प्रयोग के बारे में नहीं पता और मैं ये कहूँगा कि आप दबाओं पर इतना खर्च करते हो छोटी छोटी बातों के लिए अगर आप इनको अपने जीवन में ले आओ तो आपके पैसे भी बचेंगे और इस जड़ी बुटी का भी होना वहाँ पे साथ थक हो जाएगा औरों को भी बताईएगा मैं अनार के ओपर बहुत सारी वीडियो पहले भी बता चुका हूँ दे चुका हूँ उन सब वीडियो के लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हैं उपर जो आई का बटन वना हुआ है उस बटन में भी क्लिक करके आप सारी वीडियो अनार की ले सकते हैं हमारे चैनल पर जाके अनार की वीडियो ले सकते हैं क्योंकि मैंने बता पहुत अच्छा होता है। लेकिन अनार को आप पत्तों को भी प्रयोखर लेकर तोड़े दोगे। दोने के बाद को कपड़े में पोच के पोचने के बाद इसको आप दूप में सुखाए जो शुखायें तो इसका पानी सुख जाएगा जब आपको लगे पत्तों में से पानी सूख गया है भी इसको ढखने से दुख जाया गए को ढखने को अर थोप नहीं हारी लेकिन वैसे दूप आ रही है तो आप इसको सुखा लेंगे जब इसकी पतियों को तो इसकी पतियों का पाउडर कर लीजिए इसकी पतियों का पाउडर कर लीजिए और इसके फूलों का भी लिए देखिए इसके ओपर फूल आते हैं जब यह वड़े सूरत लगते हैं आप इसके फूलों को भी पाउडर क पूलों का पाउडर जो है फेस पैक में यूज हो जाता है पूलों का पाउडर आप चेहरे के जब आप काड़ा बना के इसके छिलके का मैंने बताया था चेहरा सुंदर बनाने के लिए काड़ा पीते हैं जिसको काले काले निशान दाने आ जाते हैं तो उनको इसके छिलके ज जितना जितना मिल जाए उतना मिक्स करके मंजन कर लो तो भी आप इसके दाटों की समस्या है जैसे खून आना, पीव दाटों में, दाथ हिलना या कई बार आपने देखा होगा कि मसूडे सुझे सुझे रहते हैं उसमें इसके पत्तों का बहुत अच्छा योगदान, प्रयोग है फिर इसके पत्तों को आप अगर सही ताजा ही पीस के पानी में धोड़ा मिलाके लेप बना लेप को आप सिर में मालिश कर लें तो बाल ज तो गंजा बन भी ठीक कर देता है अलाकि मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि गंजा बन अगर हो गया है बिल्कुल बाल साफ हो गया है यहां तक यह जो पोर्ज है रों कूप है जहां से बाल निकलने है फॉलिकल्स वो भी बंद हो गया है तो इसके प्रियोग कैसे करें इसके पतों का कि गंजा बन ठीक हो जाए अनार के पतों को आप मूं में डाल के चबा लेंगे तो आप देखेंगे कि आपके मूं के च्छालों में बहुत लाब करता है और भी कई बाते हैं अनार से जुड़ी हुई आप हमारी वेबसाइट पर जाकर के www.yogafortheglobe.com पर जाकर आप इससे जुड़ी हुई जानकरियां प्रप्त कर सकते हैं आज इतना ही नमस्कार